प्यारे दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आप ही का अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है माउंटेन फौजी। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ बीएसएफ रेडियो ऑपरेटर और रेडियो मैकेनिक का जो रिजल्ट आने वाला था उसका फाइनली रिजल्ट डिक्लेयर हो चुका है और आप बीएसएफ की ऑफिशियल साइट पर जाकर आपका रिजल्ट चेक कर सकते हो, जो कि कल यानी 22 दिसंबर को इसका रिजल्ट आउट आउट हो चुका है। हम इसका काफ़ी बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे और इसके रिगार्डिंग हमने पहले वीडियो भी बनाई है। तो दोस्तों, सबसे पहले जिनका भी रेडियो ऑपरेटर और रेडियो मैकेनिक में जो रिजल्ट था इसका, इसमें सिलेक्शन हुआ है, उनको बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशंस। और जिनका नहीं हुआ है उन दोस्तों से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि उनको डिमोटिवेट नहीं होना है और अपने आने वाले एग्जाम की तैयारी उनको बहुत ही ज़ोर शोर से करनी है। जो गलतियां आपने आर ओ आर एम के अंदर की है उसको दोबारा नहीं आपको दोहराना है और आपको जो है अब और भी ज़ोर शोर से और भी तेज़ी से मन लगाकर जो है आपको अगले आपके जो एग्जाम से आने वाली उसकी तैयारी करनी है। तो चलिए हम बढ़ते हैं, हमारा जो मैं बताऊँगा कि कैटेगरी वाइज इसका रिजल्ट और क्या इसका कट ऑफ रहा।
तो दोस्तों वीडियो में आगे बात करते हैं कि कैटेगरी वाइज कहाँ इनका कट ऑफ गया है हेड कांस्टेबल रेडियो ऑपरेटर और हेड कांस्टेबल रेडियो मैकेनिक का, जो 20 नवंबर को यहाँ पर एग्जाम कंडक्ट की थी। तो चलिए कैटेगरी वाइज जानते हैं कि क्या इनका कट ऑफ गया है। तो डायरेक्ट एंट्री की बात करें हम हेड कांस्टेबल रेडियो ऑपरेटर के लिए, तो देखिए दोस्तों अनरिजर्व कैंडिडेट की 94.25 पे यहाँ पर कट ऑफ गई है और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स की बात करें तो 76 पे इनका कट ऑफ गया है। वही बात करें ओबीसी कैंडिडेट की तो इनकी यहाँ पर वैकेंसी नहीं थी तो इनको जो है यहाँ पर अनरिजर्व में डाला गया है। और एससी कैटेगरी की बात करें तो 69.5 यानी लगभग 70 कट ऑफ यहाँ पर इनका एससी कैटेगरी का गया है। एसटी कैटेगरी की बात करें तो 66 पर इनका कट ऑफ गया है। अब बात करते हैं कि रेडियो मैकेनिक की यहाँ पर कट ऑफ कितनी गई है, तो अनरिजर्व कैंडिडेट्स का यहाँ पर 103.5 यहाँ पर कट ऑफ गई है। वही ईडब्ल्यूएस की बात करें तो 95.95 यहाँ पर ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ गई है। वही ओबीसी की बात करें रेडियो मैकेनिक के लिए तो एक एक सौ अठारह पे यहाँ पर कट ऑफ गई है। एससी कैंडिडेट, एससी और एसटी कैंडिडेट की बात करें तो दोनों ही लगभग यहाँ पर सेम है, 66 पर इनका कट ऑफ गया है एससी और एसटी कैटेगरी के लिए। तो ये बहुत ही अच्छी बात है दोस्तों कि यहाँ पर कट ऑफ काफ़ी कम गया है। जैसे हमने एक्सेप्टेड पहले वीडियो में आपने देखा होगा कि मैंने बताया था कि कितना आप अपने सेफ स्कोर मान सकते हो, तो बिल्कुल एक्यूरेट वही कट ऑफ गई है, उससे भी यहाँ पर लगभग कम ही कट ऑफ लगी है। तो जो चैनल से जुड़े हैं उन्होंने हमारी वीडियोस पहले देखी होगी तो उनको पता है कि मैंने कितना यहाँ पर फाइनल कट ऑफ बताया था कि जितना आपका लग सकता है। अब बात करते हैं कि कितने कैंडिडेट्स यहाँ पर क्वालिफाई हुए हैं, तो लगभग 95.2% बच्चे यहाँ पर क्वालिफाई हुए हैं, जो कि निकल कर आता है 9.6 गुना यहाँ पर कैंडिडेट्स को जो है पास किया गया है। 20 गुना कैंडिडेट जो हम बात कर रहे थे पहले कि उनको पास किया जाना था कि वो नहीं हुआ है। अब 9.6 गुना जो सीट है उसके 9.6 गुना बच्चों को ही पास किया गया है। अब बात करते हैं कि रेडियो मैकेनिक के यहाँ पर कितने गुना बच्चे पास किए गए, तो देखिए लगभग 11.9 गुना बच्चे यहाँ पर रिटर्न एग्जाम में क्वालिफाई किए हैं, जो कि तीन हज़ार नौ सौ अंठावन यहाँ पर बच्चे जो है फाइनल रिटर्न एग्ज़ाम से पास हुए हैं। तो दोस्तों आप बात करते हैं कि फाइनल, अगर आप फाइनल कट ऑफ की बात करें तो फाइनल कट ऑफ में आपका कहाँ पर आ सकता है। तो बात करते हैं सबसे पहले रेडियो ऑपरेटर की। देखिए रेडियो ऑपरेटर में अगर फाइनल कट ऑफ की बात करें तो अगर आप अनरिजर्व कैंडिडेट से अगर आप 135 से लेकर 140 नंबर यहाँ पर लाते हो तो आपका आराम से फाइनल कट ऑफ में आपको वर्दी का आपका सपना जो है पूरा हो जाएगा। वही बात करें ईडब्ल्यूएस की तो आप 117 से लेकर अगर 120 तक आपके नंबर आते हैं तो आपका ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में आराम से फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। वही बात करें ओबीसी की तो ओबीसी का जो है फाइनल कट ऑफ आप जो जनरल कैटेगरी में इनका सीट नहीं होने की वजह से डाला गया है तो इनका सिलेक्शन 135-40 नंबर पर आपका आराम से फाइनल में सिलेक्शन हो सकता है। अब बात करते हैं एससी और एसटी कैटेगरी का, जो कि रिटर्न एग्जाम में इनका बराबर नंबर पर इनका कट ऑफ लगी है, तो मेरे को लग रहा है कि जो लास्ट फाइनल सिलेक्शन होगा उनका भी कट ऑफ सेम ही आने वाला है। तो आप अगर 105 नंबर से लेकर 110 नंबर आपके आते हैं तो आपका रेडियो ऑपरेटर में आराम से फाइनल कट ऑफ में सिलेक्शन हो जाएगा। अब बात करते हैं दोस्तों देखिए रेडियो मैकेनिक के बारे में कि रेडियो मैकेनिक का आपका फाइनल कट ऑफ कहाँ तक जा सकती है। तो अनरिजर्व कैंडिडेट की बात करें तो देखिए आपके अगर यहाँ पर 130 से 135 नंबर आ जाते हैं तो आपकी अनरिजर्व कैटेगरी में रेडियो मैकेनिक के लिए आपका सिलेक्शन हो जाएगा। वही ईडब्ल्यूएस की बात करें रेडियो मैकेनिक के लिए तो 123 से लेकर 125 नंबर आप अगर लाते हो तो आपका फाइनल सिलेक्शन यहाँ पर हो जाएगा। अब बात करते हैं ओबीसी कैटेगरी की, तो ओबीसी कैंडिडेट्स यहाँ पर फाइनल सिलेक्शन में 130 नंबर से 135 नंबर अगर लाते हैं रेडियो मैकेनिक के लिए तो इनका भी वर्दी पाने का सपना पूरा हो जाएगा। वही बात करें S T S C S T category की, देखिए यहाँ पर रिजल्ट यहाँ का जो डिक्लेयर हुआ है इनका सेम यहाँ पर कट ऑफ गई है, तो फाइनल सिलेक्शन में भी मुझे लगता है कि इनका फाइनल कट ऑफ जो लगेगा वो भी सेम ही लगने वाला है। तो अगर आप 105 नंबर से लेके 110 नंबर आपके यहाँ पर आते हैं तो आपका वर्दी पाने का, बेल्ट की नौकरी पाने का सपना जो है निश्चित ही पूरा हो जाएगा। तो दोस्तों ये था, मैंने आपको एक्सेप्टेड फाइनल कट ऑफ भी वीडियो के माध्यम से बता दी है। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, तो वीडियो को लाइक कीजिए, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नई सीरीज हमारी आने वाली है कि आपका जो फिजिकल से regarding long jump, high jump और रनिंग के रिगार्डिंग टिप्स आपको मैं वीडियो के माध्यम से देने वाला हूँ, तो चैनल से जुड़ जाइए। तब तक के लिए दीजिए आपके फौजी भाई को इजाज़त, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।